जो जन तेउं बाना बंदू बिछो हूं पीता बचन मन तेउं नहीं ओहूं सुत बितनारी भवन पड़िवारा ओही जाही जग पारही बारा अस विचार जी जाग उटाता मिलईन जगत सहोदर भ्राता जदा पंक बिनु खग अत दीना मन बिनु फनि करिबर करहीना असमव जीवन बंदू बिनु तोही जो जड़ देव जियावई मोही जैहाँ अवध कवन मुहलाई नारी हेतु प्रिया भाई गवाई बरु अपजस सहतेऊं जग माही नारी हानी भीशे सचती नाही अब आप लोग सोप सुच तोरा तहीं है नी धूरा कटोर उरा मोरा निजजननी के एक कुमारा तातु तातु तुम प्रान अधारा सौपेची मोही तुम ही गही पानी सब भी दिसुकत परमहित जानी उतरू का जै हाँ तो ही जाई उठी किन मोही सिखावं भाई पहु बीदी सोच ता सोच भी मोच ना स्रावत सलिल राजीव दाला लोच ना उमा एक आज खंडर गुराई नर्गति भगत क्रिपाल देखाई जैसी आराम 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 सियांगर राम चंद की पवन सुत हनुमान की उमावणि महादेव की कुछ टोन का अपना अलग आना देना एक और जब कुछ पाना हो ना जोर से कहना पड़ता है भुस भुसा के कहोगे तो हो सकता सुना ही न दे तो फिर उसकी गल्ती थोड़े न है आपने इतना धीरे से बोला के उसको सुनाई न दिया अप जोर से बोलोगे तो कही न कही कान में तो भुसेगा यह वाज भुसेगा तो फिर देखेंगे देखेंगे तो भगवान इसे है कभी अपने भक्त को संकट में छोड़ते नहीं भगवान स्री राम रोते हैं बिलगते हैं कहते मुझे पता होता न कि वन में आकर अपने भाई को खोना पड़ेगा तो मैं पिता की बात को नहीं मानता भगवान ऐसी लीला करते हैं कि एकडम साधार्ण जैसे मानो बिलगता हो अपने भाई के लिए जब आप उद्विग्न रहते हैं विचलित रहते हैं दुखी होते हैं तो कई बार आपका भाशा पर शब्द पर भाव पर नियंत्रन तूट जाता है अब जब देखते होंगे धरों में गुस्ता आता है न आपको या आपके पती को या आपके सास को या आपके ससुर को इतना आप बोलते हैं इतना बोलते हैं कि समझ बने आता है कि क्या बोल रहे हैं तो भगवान राम में ऐसे अनियंत्रित भाव की अभिवेक्ति कर रहे हैं नीज जननी के एक कुमारा तात तास तुम प्राना अधारा अब दो भाई होते तो कोई बात नहीं था अकेले हो कैसे तुम्हारे मिना वो रहेगे जबकि लक्ष्मन जी और सक्त्रुड जी दो भाई है लेकिन भगवान कभी खयाल ही नहीं है कई बढ़ ऐसा होता है जीवन में रभु प्रलाप सुनिकाना विकलभए बानर निकरा आई गया हनुमान जीमी करुना महबीर रसा करुना महबीर रसा एक दम एमोशनल सीन चल दा है कि कैसे जीवन बचेगा अब तो ये जीवन से हमारे अलग हो जाएगा और तब तक सब के जीवन को रक्षा देने के लिए बीर के सरीका हनुमान जी परवत सिंखला लेके उपस्तित हो जाते हैं और सब लोग बोलने लगते हैं जै हनुमान जै हनुमान जै श्रीरां सुसें जी जट और पट से जाते हैं वो जो जड़ी बूती है न संजीवनी बूती उसको चुनते हैं और चुन करके उसका रस बनाते हैं और रस ले जाकरके लखनलाल जी के मुख में जैसे ही डालते हैं वैसे ही अगले कुछी शणों में लक्षमन जी के सरीर में चेतना वापिस आ जाती है और राम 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 कह करके लक्षमन जी उठकर अगवान स्री राम के सामने बैठ जाता है अब जब सब महौल ठीक हो जाता है न तो सब खुश हो जाता है लेको राम जी और हनुमान जी का न जोड़ी ये बड़ा बड़ा गाड़ी जोड़ी है आप आगे सुनेंगे जब राम जी रामन का वद कर देते हैं अयोध्या में आते हैं सब को कहते हैं जाओ भईया अपना अपना काम करो लेकिन हनुमान जी को कहीं नहीं बेचते हैं और आज भी हनुमान जी आयोध्या में रह करके आयोध्या की रक्षा करते हैं कहां हनुमान गड़ी पर एक बहुत सुन्दर भजन है हनुमान जी और राम जी किस जोड़ी पर आये सुनते हैं दुनिया चले न शी राम के बिना, राम जी चले न हनुमान के बिना के बिना जब उसे रामायन पड़ ली है, एक बात हमने समझ ली है, रावन मरे न शी राम के बिना पता चले न हनुमान के बिना, दुनिया चले न शी राम के बिना राम जी चले न हनुमान के बिना बिना बच्चमन का बच्चना मुश्किल था, मुश्किल था, भै मुश्किल था बच्चमन का बच्चना मुश्किल था, कौन बुटी लाने के काबिल था लक्ष्मन बच्चन शीराम के बिना, बट्मन बच्चन शीराम के बिना, बुटी मिले नहनुमान के बिना